नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है krishi and nature में। आज मैं बात करने वाला हूँ आपसे पूसा हर्षा शरबती गेहूँ के बारे में, जिसका वैज्ञानिक नाम एच आई सोलह पचपन भी है। तो जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये है पूसा हर्षा, तीन सिंचाई का ये जो गेहूँ है, तो चंदोसी और शरबती कैटेगरी का में आने वाला है गेहूँ। खाने के लिए हमने लगाया है, एक बीघे का गेहूँ हमने लगाया है। बीस किलो प्रति बीघा के हिसाब से हमने बीज दर रखी थी इसमें। तो उनतीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को हमने इसकी बिजाई की थी। तो आज लगभग पैंतालीस दिन का ये गेहूँ हो चुका है। पच्चीस दिन में हमने पहली सिंचाई इसको दी थी, उसके बाद जो है बारिश का पानी इसे मिला है। तो अभी ये स्थिति है, आप देखिएगा कहीं भी खेत में आपको जगह नहीं दिखेगी, पूरी तरह से गेहूं फैल चुका है। तो कल्ले में, कल्ले भी मैं आपको बता देता हूँ कि कितने निकले हैं, तो आप देखिएगा। ये जो गेहूं है इस तरह से बना है, लगभग सोलह सत्रह इसमें कल्ले आए हैं। मैं गिनवा भी दूँगा आपको, लेकिन समय लगेगा, तो आप अपनी स्क्रीन पर देख लीजिए ये स्थिति बन रही है। सारे पौधे मैं आपको बता देता हूँ। तो बाली आने में अभी समय है, पैंतालीस दिन का गेहूँ हो चुका है, ग्रीननेस बढ़िया है गेहूँ में। तो बीस किलो प्रति बीघा के हिसाब से जो बीज दर रखी थी उस हिसाब से कहीं भी क्यारी में स्पेस नहीं है, तो उस हिसाब से ये बहुत अच्छा गेहूँ है, फैलाव इसका अच्छा है। तो जो सिंचाई है तीन पानी, वो भी इसका समय जो है निर्धारित है। मैं बता देता हूँ आपको कि पहला सिंचाई जो है आपको बीस से पच्चीस दिन में देनी है, जिससे इस कल्ले और टिलरिंग की जो अच्छे आए। दूसरा पानी जब इसमें बालियाँ निकलने लगेगी तब हम देंगे। तीसरा पानी जो है इसमें दाने जो भरेंगे, आप दूध वाली अवस्था उसको कह सकते हैं, उस समय हम तीसरा पानी इसको देंगे। एक सौ बीस दिन में पककर ये तैयार हो जाएगा। ये इसकी समय अवधि एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस दिन। और उत्पादन की बात हम जब ये गेहूँ निकलेगा तब करेंगे। तो अभी बहुत अच्छी कंडीशन है। कैसा लगा आपको पूसा हर्षा, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।